हल्यो नमश्कार आपका फिर्ज स्वागत है कोकिंग चैनल पैन्टू प्लेट में मुझे काफी सारे व्योज ने डिमांड की थी कि मैं अम्रिट सरी पिंडी छोले बनाओं और वो भी ट्रडिशनल तरीके से तो मैं उनी सब के डिमांड पर पिंडी छोले की रेसिपी लेकर आई हूँ आप ये वीडियो एंड तक जरूर देखेगा क्योंकि मैंने यहां पर एक स्पेशल इंग्रीडिन डाला है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है तो चली बनाना शूकरते हैं अम्रिट सरी कर लिया है यहां पर हमने दस लसुन दो तीखी हरी मिर्च आधा इंच अद्रक डाल के इसे हमने पीस लिया है अब हम कडाई में देड बड़े चमज तेल डालेंगे आज यहां में मद्यम रखना है इसमें अब एक टेबल स्पून घी डालेंगे आप चाहो तो राइका ते कवाव प्यास डालेंगे और इसे हमें ब्राउन होने तक पका लिमाप प्यास स्क अधतưởng के नहिए बहुत ही अच्छे से प्लक रहा है अब इस चोले को तीन से डाल देंगे और पांच कब पानी डाल लेना है यहां पर हमने यहां पर स्ट्रेनर लिया है यह मैंने एमेजॉन से खरीदा था यह मुझे बहुत ही जादा अच्छा लगा था क्योंकि बार-बार कपड़े यूज़ करने पड़ते हैं तो इसलिए मैंने इस ट्रेनर ले लिया है अब इसमें हम 1.5 टेबल स्पून चाय की पति डालेंगे तीन लॉंग आप यहां पर लॉंग की मातरा जादा भी कर सकते हो चोटी सी दाल चिनी हम यहां पर दाल चिनी की मातरा बहुत जादा नहीं करने वाले हैं क्योंकि दाल चिनी बहुत ही स्ट्रॉंग होती है और इ बहुत ही कम लोग जानते हैं कि यहां पर सूखा आवला भी डाला जाता है जब छोले उबाले जाते हैं तो हमने यहां पर करीबन 12 से तेरा सूखे आवले डाली हैं अब स्टेनर को हम बंद कर देंगे तो हम यहां पर स्टेनर को डाल देंगे पानी में साथी साथ में हम यह अधा टीस्पून से थोड़ा कम नमक डालेंगे तो मैं यहां पे छोलो के उबालने के लिए सोडा नहीं डालूंगी क्योंकि हर वक्ष सोडा की जरुवत नहीं होती है बिना सोडा के भी काम चल जाता है और बहुत ही अच्छे से चलता है तो अब कुकर को हम यहां पे बंद क छोले में तालेंगे तो मिल्हां दालेंगे और साथ और साथ ही साथ में टमाटर का नहीं और सॉन्णननक कम गणा करेंगे कि तयार हो चूका में टेल किनारे अटा पर दिखने लगा है आज हें पे हमझाखर अब इसमें हम पाउडर मसाले डालेंगे अब हम एक चोले मसाले, आधा टीस्पून गरम मसाला, मैं यहाँ पर किचिन किंग का मसाला यूज कर रही हूँ, तो यह थोड़ा सा तेज रहता है, तो यहाँ पर मैं आधा टीस्पून का इस्तमाल करूंगी, एक टेबल स्पून लागमर्श पाउडर, एक टेबल स्पून धन्या अच्छे से घुल मिल जाए, तो यहाँ पर मैं एक टेबल स्पून अनारदाना पाउडर डालूंगी, साथी साथ में आधा टीस्पून अमचुर पाउडर, मैं यहाँ पर बहुत जादा खटा नहीं करूंगी, ने तो इसका फ्लेवर बहुत ही जादा खटा हो जाता है, इ मैं यहाँ पर दिखाना चाहूंगी, कि छोले बहुत ही अच्छे से मसल रहे हैं, बिना सोडे की भी, तो हम यहाँ पर स्ट्रेनर को हटा देंगी, तो यहाँ पर एक मेट हो चुका है, और मसाले पूरी तरह से पक चुका है, अब हम यह करने वाले हैं, कि पहले हम छोले डालेंगे, यहाँ पर हम छोले और पानी दोनों साथ में नहीं डालना है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर उबले वे छोले डाल देंगे, अब इसमें हम फिर से हलका सा नमक डालेंगे, हमने छोले में हलका सा नमक डाला था, नमक हमें उतना ही डालना है कि बैलन्स हो जाए, और अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे, हमें यहां पर बहुत ही हलके हलके हाथों से मिलाना है, तो देख तो अब यहाँ पे 10 मिट हो चुके हैं, अब हम यह करने वाले हैं कि जो छोले का पानी है वो हम डाल देंगे इसमें, हमें यहाँ पे उपर से साधा पानी नहीं डालना है, अब हम यहाँ पे ढग देंगे और 15 मिट तक इसे धीमी आज पर पका लेंगे और तो देखिए पिंडी छोले परफेक्ली तयार हो चुके हैं और इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है अब इसमें हम तड़का दे देंगे जो की बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है तो और जैसे ही घी हलका सा गरम हो जाएगा इसमें एक चोथा ही टीस्पून हींग पाउडर तीन हरीमिश डालेंगे आप चाहो तो यहाँ पे छीरा भी लगा सकते हो हरीमिश में अब थोड़े से लंबे कटेवे अधरक यानि की अधरक के जुलियन इसे हम हलका सा मिला लेंग छोले में दरारे आ चुकी है और चोले बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं तो छोलो को इसी नी की अगया चीए ज़क्ण है। तो मैं उमीद करती हूँ आपको ये अमरत सरी पिंडी छोले की रेस्पी पसंद आई होगी, आप ज़रूर घर पर ट्राय कीजेगा और आपका मूली फीडबैक दीजेगा, शुक्रिया, धन्यवाद, have a wonderful day.